सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा रिवीजन चल रहा है तो इसके पहले वाली क्लास में हमने प्रश्नों के उत्तर व अभ्यास कार्य के अंतर्गत हमने सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ, इसका अभ्यास कार्य किया। आज हम इसी पुनरावलोकन को, रिवीजन को आगे बढ़ाते हुए आगे का हमारा जो अगला प्रश्न है वह है हाँ या नहीं में उत्तर दो। नंबर वन, यूलिसिस एक राजा था। क्या यूलिसिस एक राजा था? तो उत्तर है नहीं, यूलिसिस राजा नहीं था। नंबर दो, विशालकाय राक्षसों को साइक्लॉप्स कहते थे। तो जो हमने पाठ पढ़ा था यूलिसिस और पॉलीफीमिस, उसमें जो राक्षस थे उनको, जो बड़े बड़े विशालकाय राक्षस थे उन्हें क्या कहते थे? साइक्लॉप्स कहते थे क्या? हाँ, उन्हें साइक्लॉप्स कहते थे। नंबर तीन, साइक्लॉप्स के माथे के बीचों बीच एक आंख थी। जो बड़े बड़े राक्षस था उन सब में जो सबसे बड़ा राक्षस था उसके माथे के बीचों बीच एक आंख थी। थी क्या? हाँ, एक आंख थी। अगला है, पॉलीफीमिस एक महान संत था। पॉलीफीमिस एक महान संत था। क्या पॉलीफीमिस एक महान संत था? नहीं। नंबर फाइव, यूलिसिस ने अपना नाम कोई नहीं बताया। यूलिसिस ने अपना नाम कोई नहीं बताया। हाँ, जब उससे उस राक्षस ने पूछा तुम्हारा नाम क्या है, तो यूलिसिस ने क्या कहा उससे कि कोई नहीं। तो वह राक्षस समझा कि इसका नाम कोई नहीं है। अगला है नंबर सिक्स, क्या पार्क में लगे फूल अच्छे लगते हैं? उत्तर है हाँ, पार्क में, बगीचे में फूल लगे होते हैं, है ना, हरियाली रहती है, जो कि हमें बहुत अच्छे लगते हैं। नंबर सेवन, क्या घर के बाहर पड़ा कूड़ा अच्छा लगता है? यदि आपके घर के बाहर या किसी के घर के बाहर कूड़ा पड़ा हो तो अच्छा लगता है क्या? नहीं, है ना, अच्छा नहीं लगता है। अगला, क्या किसी से मारपीट करना अच्छी बात है? लड़ाई झगड़ा करना, मारपीट करना अच्छी बात है क्या? नहीं। नंबर नाइन, क्या चोरी करना अच्छी बात है? चोरी करना अच्छी बात है क्या? नहीं, है ना, चोरी नहीं करना चाहिए, अच्छी बात नहीं है। नंबर टेन, क्या बड़ों का आदर करना अच्छी बात है? बड़ों का आदर करना चाहिए क्या? हाँ, बड़ों का आदर करना चाहिए, जो कि शिष्टाचार के अंतर्गत आता है और यह अच्छी बात है।
अगला जो हमारा है प्रश्न, वह है कि पृथ्वी का चित्र बनाकर पृथ्वी के विषय पर वाक्य लिखो। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, हमने जो पाठ पढ़ा था पृथ्वी, पृथ्वी का आपको चित्र बनाना है, ठीक है। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर हमने पृथ्वी का चित्र बनाया हुआ है। आप पृथ्वी का चित्र आपके दिमाग में जैसा आए वैसा भी बना सकते हैं, थोड़े से आसपास पेड़ पौधे भी बना सकते हैं, है ना। तो उसको आप अपने अकॉर्डिंग ड्रॉ कर सकते हैं। और फिर पृथ्वी का चित्र बनाने के बाद आपको पृथ्वी के ऊपर कुछ वाक्य भी लिखने हैं, है ना, कि पृथ्वी कैसी होती है, पृथ्वी पर क्या-क्या होता है, ठीक है। चलिए तो आगे अब हम पृथ्वी के ऊपर वाक्य पढ़ेंगे कि पृथ्वी के, पृथ्वी कैसी होती है, पृथ्वी पर क्या होता है। नंबर एक, पृथ्वी हम सब जीवों का घर है। जो पृथ्वी है यह हम सब जीवों का घर है। नंबर दो, यह सभी ग्रहों में से सबसे अनोखी है। तो जितने भी हमारे ग्रह हैं तो पृथ्वी उन सभी ग्रहों में से सबसे अनोखी है। नंबर थ्री, तीन, पृथ्वी पर जीवन है, जल है तथा जीव जंतु भी हैं। पृथ्वी पर जीवन है, जल है मतलब पानी है, जीव जंतु हैं, है ना। तो पृथ्वी पर हरियाली है, है ना। यहाँ पर इंसान भी हैं, जीव जंतु भी रहते हैं, पानी भी है, सारी चीज़ें हैं। तो पृथ्वी पर क्या है, जीवन है, जो कि हमारे जीवन के लिए आवश्यकताओं की जो चीज़ें हैं वे हमारी पृथ्वी पर मौजूद हैं। नंबर चार, पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने से दिन और रात बनते हैं। जो पृथ्वी है वह अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है, अपनी धुरी पर घूमती है, जिससे क्या होता है, जो दिन और रात, दिन के बाद रात और रात के बाद जो दिन आते हैं वो कैसे आते हैं, तो वे पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने से, अपनी धुरी पर चक्कर लगाने से दिन और रात बनते हैं। नंबर फाइव, इसके अपनी धुरी पर घूमने से ऋतुएँ बनती हैं, त्योहार आते रहते हैं। जब पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, दिन और रात होते हैं, और पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने से ऋतुएँ बनती हैं। एक ऋतु आती है ठंड की आई, उसके बाद फिर गर्मी आई, फिर बारिश आई, ऐसे ऋतुएँ एक के बाद एक क्रमशः बदलती रहती हैं और जो त्योहार हैं वो एक के बाद क्रमशः एक के बाद एक आते जाते रहते हैं। तो यह सब कैसे होता है? यह सब पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने से होता है। नंबर सिक्स, पृथ्वी चाँद को अपने साथ घुमाती है। जो पृथ्वी है वह चंद्रमा को अपने साथ साथ घुमाती है। नंबर सेवन, पृथ्वी मानव को भी अपने साथ साथ समस्त ब्रह्मांड की सैर करवाती है। जो पृथ्वी है वह मनुष्यों को, हम सभी को अपने साथ साथ पूरे ब्रह्मांड की सैर करवाती है। तो इस प्रश्न के अंतर्गत आपको पृथ्वी का चित्र बनाना है, फिर उसके बाद आपको पृथ्वी के ऊपर वाक्य लिखने हैं। इसे आप अपनी हिंदी की कॉपी में बहुत अच्छे से करेंगे और जो चित्र बनाएंगे पृथ्वी का उसमें आपको कलर भी करना है। अगला प्रश्न है, अब आते हैं हम विलोम शब्द। विलोम शब्द मतलब अपोजिट है ना, विपरीतार्थक शब्द, विपरीत शब्द, शब्द एक दूसरे का उल्टा मतलब उल्टे अर्थ वाले शब्द। दिन, तो दिन का उल्टा क्या होता है? रात। आगे, आगे का पीछे। सच, सच का उल्टा क्या होगा? झूठ। बाहर, बाहर का उल्टा अंदर। उदास, उदास का खुश, प्रसन्न। ऊपर, नीचे। शहर का उल्टा होगा गांव। बदसूरत, बदसूरत का उल्टा होगा खूबसूरत। बाहर, बाहर का उल्टा होगा भीतर। स्वतंत्र, स्वतंत्र का विपरीत शब्द क्या होगा? परतंत्र। पसंद, नापसंद। सुबह, शाम। तो ये उल्टे अर्थ वाले शब्द थे। आगे अब यहाँ पर आपको एक वर्कशीट शेयर की जा रही है। इस वर्कशीट को आपको आपकी हिंदी की कॉपी में बहुत अच्छे से करना है। तो विलोम शब्द, उल्टे अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। जैसे यहाँ पर एक चूहा दिया है, चूहा छोटा है और हाथी है जो बड़ा है, तो छोटा का विलोम उल्टा क्या होगा? बड़ा। तो हमारा है प्रश्न, सही विलोम शब्द पर गोला लगाइए। सच, तो सच का उल्टा क्या होगा? झूठ। मुश्किल, आसान, नरम, कठिन, आसान। अपना रुपया, दूसरा पराया, तो अपना पराया। सफलता, निराश, असफलता, सफल, तो सफलता का उल्टा क्या होगा? असफलता। स्वर्ग, नरक, परलोक, देवलोक, तो स्वर्ग का उल्टा होगा नरक। ठीक, अब आता है जोड़ी मिलाइए। सुबह, शाम, सभ्य, असभ्य, उचित, अनुचित, जल्दी, धीरे, हंसना, रोना। तो इस तरह से इस वर्कशीट को आप अपनी कॉपी में करेंगे। अगला है, नीचे लिखे शब्दों के विलोम शब्द लिखें। यहाँ पर आपको एक जो जैसा कि चित्र में दिखाया है, एक ट्री दिया है, पेड़ दिया हुआ है, इसमें कुछ शब्द लिखे हुए हैं। तो उन शब्दों के साइड से खाली स्थान जो बॉक्स हैं वो खाली छूटे हुए हैं। उन बॉक्सों को आपको आप में क्या लिखना है, नीचे जो आपको विलोम शब्द दिए हैं उनको लिखना है। जैसे प्रत्यक्ष, अपमान, शिक्षित, आस्तिक, उदय। और इनके साइड में जो बॉक्स हैं वे खाली दिए हुए हैं और नीचे विलोम शब्द दिए हैं अप्रत्यक्ष, नास्तिक, अशिक्षित, सम्मान, अस्त। तो जैसा है अपमान, तो अपमान का उल्टा विलोम शब्द क्या होगा? अपमान का विलोम शब्द होगा, अपमान का विलोम शब्द होगा सम्मान। ठीक है, ये वाला सम्मान। नेक्स्ट नंबर टू प्रत्यक्ष। नंबर वन ये आपका अपमान का सम्मान। नंबर दो प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का ये प्रत्यक्ष, इसका विलोम शब्द क्या होगा? नंबर टू आएगा आपका अप्रत्यक्ष, है ना। ये जो है ये आपका प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष। ठीक। नंबर थ्री आस्तिक। आस्तिक मतलब जिस पर भगवान को भरोसा हो, जो भगवान को, ईश्वर को मानता हो। तो इसका उल्टा क्या होगा? ये आस्तिक का अपोजिट क्या होगा? नंबर थ्री नास्तिक। तो यहाँ आएगा नास्तिक, जो भगवान को, ईश्वर को ना मानता हो। नंबर फोर शिक्षित। नंबर फोर शिक्षित, शिक्षित का अपोजिट विलोम शब्द क्या होगा? अशिक्षित। नंबर फाइव उदय। उदय नंबर फाइव उदय का उल्टा क्या होगा? नंबर फाइव अस्त। अपमान, सम्मान, प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, आस्तिक, नास्तिक, शिक्षित, अशिक्षित, उदय, अस्त। तो बच्चों, यहाँ पर हमने जो वर्कशीट की, जो प्रश्नों के उत्तर किए, जो भी अभ्यास कार्य किया है, इस सभी को आपको पहले वीडियो को बहुत अच्छे से देखना है। उसके बाद इन सभी को आपको आपकी हिंदी की कॉपी में करना है। पृथ्वी का चित्र बनाने का आप अभ्यास करेंगे और बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए और उसमें आपको रंग भी भरना है और उसके बाद आपको पृथ्वी के ऊपर वाक्य भी लिखना है। ठीक है, कम से कम पाँच वाक्य आपको लिखने हैं।
जो वर्कशीट आपको शेयर की जाएगी, उसे आपको आपकी हिंदी की कॉपी में बहुत अच्छे से करना है। और जैसे ही आपका गृह कार्य पूर्ण होता है, उसकी फ़ोटो क्लिक करके आप मुझे सेंड करेंगे। अगली क्लास में अगले टॉपिक के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.